श्री गनेशा या नमाहा, ये राशी फल चंद्रा राशी पर आधारित है, चंद्रमा मन के कारक है, हमारे मन पर जो भी उतार चड़ाव आते है, वो चंद्रमा की स्थीति लेकर आती है, और इस वजह से चंद्रमा की पोजिशन हमारे रोज के जिवन को बहुत ज़्यादा प पांचवे भाव में चंद्रमा के होने से ये आपके लिए सबसे बहतरीन समय होगा। चंद्रमा के पांचवे भाव में होने से आप काफी अच्छा प्रदर्शन कर पाओगे। इस समय में आपकी आर्थिक स्थिती मजबूत रहेगी, खर्चे कम होगे और इंकम ज्यादा होगी, मन पसंद रहेगा, कोई टेंशन नहीं होगा, सुबै से ही आप जोश में रहोगे, उत्साह में रहोगे, इस समय में आपके रुके हुए सारे पेंडिंग काम पूरे हो उधार दिये हुए या अटके हुए जो पैसे है वो आपको वापस मिल सकते है, अटके हुए काम पूरे करने के लिए समय काफी अच्छा है, दामपत्य जीवन में मधूरता रहेगी, घर में खुशनुमा माहोल रहेगा, इस दिन फैमिली के साथ समय व्यतित करना काफी आप भी खुश होगे और आपके फैमिली वाले भी काफी खुश रहेंगे, किसी तरह का टेंचन या प्रेशर इस दिन आप पर नहीं रहेगा, अच्छे समय का अच्छा फाइदा जरूर उठाए, लव लाइप में अपने पार्टनर को खुश करने के लिए समय अच्छा है पार्टनर के साथ आप समय व्यतित कर सकते हैं, लाइप के बारे में मिलकर कोई अच्छा डिसिजन भी ले सकते हैं, आज खर्चे नहीं होगे, लेकिन आए अच्छी रहेगी, स्टूडेंस के लिए भी समय अच्छा है, अपनी पढ़ाई पर पूरा फोकस रखें, और अच दिखेगा, ये समय सरकारी कामों को पूरा करने के लिए उपयुकत है, सारे सरकारी काम इस वक्त पूरे हो जाएगे, इस समय में सरकार की तरफ से मान पतिष्ठा मिल सकती हैं, जो लोग राजनीती में हैं, उनके लिए ये दिन काफी शुब रहेगा, इस समय अच्छानक से धन की प्राप्ति भी होने के योग बन रहे हैं, यानि जो लोग शेयर्स में इन्वेश करते हैं, उन्हें मुनाफ़ा हो सकता है, इस समय में गुप्त धन मिलने के भी योग बन रहे हैं, हो सकता है कोई लखी ड़ा या इनाम, इसमें भी आपको कोई फायदा हो जाए, इस स आपको काफी लाबदाय करेगी वहां से आपको धन कमाने का भी मोका मिल सकता है निवेश करने के लिए और कोई महतोपुर्ण निरने के लिए भी समय अनुकुल है इस दिन आपका स्वास्त्य अच्छा रहेगा देली अक्टिविटी चुरू रखे योगा करे प्रानयाम करे स सुबे का टहलना जारी रखे अपने डाएट पर ध्यान दे खुद भी स्वस्त्र है और आपके अपनों को भी स्वस्त्र रखे इस दिन लाल रंग का इस्तेमाल करना आपके लिए अच्छा रहेगा और एक अंक इस दिन आपके लिए लखी साबित हो सकता है दोस्तों यह र राशी फल को एक मार्ग दर्शन के तोर पर लिया जाए तो ज्यादा अच्छा रहेगा दोस्तों सभी राशी के लोगों के लिए जीवन में आगे बढ़ने के लिए कुछ जरूरी बाते वीडियो में आगे बताई गई है तो वीडियो आगे जरूर देखे व्यक्ति को अधिक सफलता प्राप्त होती है परन्तु कई बार ऐसा देखा गया है कि व्यक्ति के जीवन में कई ऐसी घटनाए घटित होती है जिसकी वजह से उसको बहुत सारी परिशानियों का सामना करना पड़ता है और इस स्थिति में व्यक्ति को बिल्कुल भी समझ नहीं आता कि ऐसा क्यों हो रहा है दरसल आपके घर में ही कुछ ऐसी चीजे होती है जो हमारे भाग्य को प्रभावित करती है हमारे जीवन को प्रभावित करती है और उन चीजों के आसपास होते हुए भी हमें वो चीजे नजर नहीं आती वह चीजे हमारे चारों तरफ एक अजीव सा घ उठाना पड़ता है हम पूरी तरह से कंगाल हो सकते हैं दोस्तों काफी लोगों को इस तरह की आदत होती हैं कहीं से भी बाहर से आते हैं कहीं भी जूते चपल फेक देते हैं कहीं पर भी उतार देते हैं कुछ-कुछ लोग तो घर के एंट्री के में डोर के सामने ही जूतेया चपल डाइरेक्ली उतार देते हैं दोस्तो ध्यान रखे जूते चपल हमेशा साप सूत्रे रखे और उनको उनकी जगे पर रखे उनके लिए एक स्थान बनाए उस स्थान पर रखे अगर कोई व्यवस्था उनके लिए की है तो बहुत का ध्यान ज़रूर रखे साथ ही दोस्तो एक और बात है जिस पर आपको ध्यान देना बहुत ज़रूरी होता है हमारे घर के चप के उपर जिन चीजों का हमें काम नहीं होता है उन्हें हम घर के चप के उपर रख देते हैं ऐसा करते करते देखेंगे तो घर के छट के उपर कबार जमा दिखता है जी हाँ जो चीजे हमें लगता है आगे जाके हमारे काम में आ सकती है वो हम घर के उपर रख देते है लेकिन वो चीजे तो काम में नहीं आती हमारे जीवन पर वो चीजे बहुती गहरा negative effect डालती है क्योंकि ये चीजे हमें कही ना कही हमारे जीवन में पीछे रखेगी इस वज़े से घर के चछत को पूरी तरे से साप रखे पूरी तरे से साप सुत्रा रखे, clean रखे साथ ही दोस्तों हम हमेशा देखते है गर के उपर जाने के लिए जो सीडिया है उन सीडियों के नीचे जो जगा होती है वहाँ पर सामान हमेशा रख दिया जाता है वो जगाई ऐसी है कि सामान को खीची लेती है वहाँ पर आपको कुछ ना कुछ सामान मिलेगा ही अगर हम सीडियों के नीचे सामान रखते हैं तो हमारी उन्नती होना बहुत ही मुश्किल है जी हाँ सीडियों के नीचे कूडा, कच्छरा, कबार अगर हम जमा करके रखते हैं कोई भी सामान रखते हैं तो उस वज़े से मालक्ष्मी हम पर पसंद नहीं होती मालक्ष्मी हमारे घर में आने की संभावना बहुत ज्यादा कम हो जाती है तो दोस्तों इन चीजों पर ध्यान रखे हमारे घर की सीडिया होती है उनकी नीची की जगा हमेशा साप सुत्री रखे क्लीन रखे साथ ही दोस्तों अगर आपके घर में ऐसी कोई चीज मोजूद है जिसका आपको काम नहीं है जैसे टूटे फूटे बरतन, आईना, तस्वीरे, इलेक्ट्रोनिक सामान, सोफा, कुरसी, टेबल, पलंग, घड़ी, जाडू, गमला इत्यादी तो आप इन सामानों को अपने घर से तुरंथी बाहर निकाल दीजिए वरना इससे आपको बहुत बड़ी परिशानी हो सकती है आपको ये चीजे कंगाल बना सकती है तो घर में ऐसी चीजों का मोजुद होना शुब नहीं माना गया है इससे धनकी देवी माता लक्ष्मी जी का प्रवेश घर में नहीं होता ह इन चीजों से आपके घर में नकारात्मक उर्जा का संचार होता है और जिस वज़े से व्यक्ति को मानसिक समस्याओं का सामना भी करना पड़ता है व्यक्ति के मन में चिड़ सेड़ा हट होती है और चोटी-चोटी बातों पर गुस्सा आने लगता है आप जो भी कार्य करत उसमें आपका मन नहीं लग पाता है इस व्यक्ति का जीवन घर में मोजूद इन चीजों की वज़े से अंदकार में डूबने लगता है इसलिए आपको घर में बिना काम की चीजे कूडा कचिरा नहीं रखना है दोस्तों एक और खास बात है हमारे घर में मकडी का अगर जाला है तो वो बिल्कुल भी शुब नहीं है जी हां वो अशुब माना जाता है घर में मकडी का जाला होना अशुब है इससे आपके अच्छे दिन भी बूरे दिनों में बदल सकते हैं क्योंकि मकडी अपना जाल शिकार को फसाने के लिए बनाती है और अगर आपके घर में मकडी का जाला है तो इससे घर में नकारत्मक उर्जा का प्रभाव अधिक बनता है और वास्तु शास्त्र के अनुसार इससे सकारत्मक उर्जा का नाश होना शुरू हो जाता है दोस्तो मुख्य द्वार भी हमेशा साब सुत्रा रखे मुख्य द्वार को हमेशा सजाया जाता है क्योंकि मुख्य द्वार से ही हमारे घर में लक्षमी का प्रवेश होता है तो मुख्यद्वार को साफ सुत्रा रखे और सदा कर रखे तो बहुत अच्छा रहेगा इसी के साथ और कुछ चीजे है जैसे टूटी फूटी जो भगवान की मुर्तिया होती है वो हमारे घर में नहीं रखनी चाहिए साथ ही जो भगवान के पुराने फोटो है जो जमा करके रखे हुए होते है तो दोस्तो वो चीजे नहीं रखनी चाहिए जो भगवान के फोटो या भगवान की मुर्तिया जो घर के मंदिर में है बस वहां तक सिमीत है अगर आपके घर के शोकेस में भी वो मुर्थिया रखी है कुछ फोटो रखे थे उन्हें भी साफ करते रहना चाहिए जिन चीजों को हम मेंटे नहीं कर पाते साफ नहीं रख पाते उन चीजों को घर से हटा देना ही आपके लिए अच्छा रहेगा साथ ही दोस्तों कुछ तस्वीरे है जैसे डूपते नाव की तस्वीर या फिर जगडे की तस्वीर या फिर कुछ ऐसी तस्वीरे होती है जो देखते ही हमें समझ में आ जाता है कि ये तस्वीर negativity दर्शा रही है इस तरह की तस्वीर भी आपको आपके घर में नहीं रखनी है जी हाँ, इस तरह की तस्वीर लगाने से भी हमारे जीवन में उसी तरह के घटना ये घटित होना शुरू हो जाता है हर एक चीज हमारे घर के हम पर प्रभाव डाल रही है तो इन चीजों को ध्यान में आपको रखना होगा तो दोस्तों कुछ ऐसे चोटे मोटे बदलाव करके हम हमारे जीवन में खुशिया ला सकते है तरक्य ला सकते है, धन ला सकते है लक्षमी जी का प्रवेश हमारे घर में हो सकता है तो इन चीजों को जरूर आजमाए इस तरह के बदलाव आप आपके घर में जरूर करें धन्यवाद